अभी कुछ दिन पहले, जब दिजाता इंतिकार हुआ, तो बहुत से लोग बर्सवा के कभुस्तान के बैठे हुए थे, शाम हो चुकी थी, तक्रीबन देरा था और वो खबरों को बचाने के लिए जो मुलेरें बना दे हुए उपर बैठे हुए जो उस गदलके में, अल्की अल्की आवाजों में आते कर रहे थे, उनिदा को याद कर रहे थे, कुछ लोग लिदा की शायरी के बारे में बात कर रहे थे, कुछ लोग इनके अदब के बारे में, उसका ख्याल साथ को बहुत अच्छे शायर हैं, उसका ख्याल साथ को गड़िगर शायर हैं, और खेर हो गएरा, मैं सुन रहा था बाह बैठा में, और उस बहुत अजीब से एक कुदास माहौल में जहां अंदर मयत को आखरी सफर के लिए तर्यार किया जा रहा था, जा बहर ये मुदल सकता था, उस बहुत आसमा हौल में एक तस्वीर बन रही थी, निलागी, वो तस्वीर उस तस्वीर से तो इसी अलग थी जो मेरे सहे में थी लेकिन बहराद एक तस्वीर थी जो बन रही थी, इस किताब का माहौल भी, इसकी फजा भी कुछ बैसी ही है, जैसे उस दिन उस अभुस्तान में थी, जब यह किताब मुझे बहुत देर में मिली से, कल मिली है मुझे, and thanks to our poster department, लेकिन मैंने कहीं कहीं से जितनी जल्दी में मैं जो में देख सकता है, लेकिन मैं नदीम साब से राफिक हूँ, नदीम की पहरीर से राफिक हूँ, जबी सफे के आशकों उसे एक है, तो पुझे अंदर साथ, क्या रिक है, क्या रिक है। नदीम की शक्सियत, जैसा कि एक किताब में भी तारुप है और उसा भी हम लोग जानते हैं, कि नदीम साब की शक्सियत जैसे पहलू शक्सियत के तोर पर सामने आती है, बहुत अच्छे शायर हैं, बहुत अच्छे अधीद हैं, बहुत अच्छे साफी भी हैं। अगर इस किताब को गौर से देखा जाए, तो इस किताब में नदीम के ये तीनों रूप इतनी खुबसूती से दिखाई देते हैं, ये हैरत होती है। मैंने एक दो मदमून पढ़े हैं। हुसेइन के ओपर चुके मैंने खुद भी एक काफी लंबा चौड़ा खाका लिखा था, तो सबसे पहले मैंने हुसेइन का खाका या हुसेइन का तस्करा पड़ा इस किताब। और हुसेइन के बारे में जो कुछ उना ने लिखा वो तो बहर सब जानते हैं। उनका काफे नजारी से उनकी दिचस्पी और खाने से उनकी रगपत और उनकी महनत और उनका रूच। लेकिन वो मदमून वो एक सहाफी का लिखावा मदमून था। एक सहाफी एक इमानदार सहाफी जो एक दूसरे बहुत इमानदार आदमी की अना को सलाम करता है। और इसलिए सलाम करता है कि उस आदमी ने जूनकर सुरा नहीं की माफी नहीं मांगी लेकिन जिलावत नहीं को भूट करनी। यह उसकी माना थी और उसको एक सहाफी सलाम करता है। आप उस मदमून का मिज़ाज देखें तो वो एक सहाफी का मदमून है। जिसमें अकायक से दलाइल से सियासत की जो रिशादवानियां उन से और गंदी सियासत की जो चाले हैं उन से आपको वाकित कराता हुआ एक चेराओ बरता है आप उसे मेचे। हमें एक जुसरा मदमून बढ़ा और वो फनानिजामी साहब की। पनानिजामी साहब की ओपर जो मदमून लिखा गया है वो एक शायर में लिखा है। एक ऐसा शायर जो शेर को समझता है। जो शेर की नजाकत को समझता है। जो शायरी की जो मीनाकारी है उसको समझता है। जो फणा को जानता था और फणा को बाद करीब से जानता था उसमें फणा के लतीफे भी हैं फणा के कसीफे भी हैं उनके शेयर भी हैं उनके कसे भी हैं बहुत कुछ है लेकिन एक अकीदत है एक एरादत है एक सलाम है जो एक शाविर्द जैसी हस्ती रखने वाला नदीम बाहिस से एक शायर मुझे लिखाई दिए यह एक शायर का फिराज अखीदत है, एक दूसरे शायर उनकी तीसी एसे देख अधीर की एसे जो बाप की सारे मज़ा में ने यूँ ही सरी तो पर दिखाए लेकिल भारत मुझे उसके बारे में कुछ ज्यादा कहना नहीं है, क्योंकि उनके बारे में तारो कराना अभी काफी तारो भी चुपा है और नदीमों लोगों में से हैं जो अपनातार हो खुद इसलिए कुछ जाला उनके पारे में कहने की ज़रूरत नहीं है लेकिन इस किताब को पढ़के मुझे के शदीख एहसास हुआ किताब यह कोई भी तसकरा या कोई मी काका जैसा कि라 कि उसके पारे मुझे कुछ बात्ताव मुझे है वो तकृषी की हदमे आते हैं किताब इस ही है ओप उसके साथ एक शक्सियत सामने आती है उसकी अच्छाई और तो दिखाई देती है वे उसके साथ एक चीज और भी आती है जो दानिस्ता या नादरान इस्ता तोरपर दर आती है और वो होती है उस जमाने की तह्जीव, वो माहौल, वो तारीख जिससे वो आदमी इसका आपका दिखा गया है, जिसका आपा बनाया गया है, वो गुजरा है और गुजर गया है, तो तरअसल हम किसी एक आदमी का तथकरा नहीं पड़ते होते हैं, हम तारीख का एक पार्किट साइज एक सेलफी जैसा कहना चाहिए, वह हम देखते हूं और यह बहुत बड़ी बात है, इस लिए बहुत बड़ी बात है, कि यह लोग जा चुके हैं, यह अपने साथ, अपने तमाम खुबियां खामियां भी ले जा चुके हैं, लेकिन यह जो चीज नहीं ले ज कोड़ के कहा है, और वो तहजीद हमारे सामने किसी भी हैसे से, नदीम सिद्धियति के लखसों में सही, वो जब तर पहुंचती है, तो पता लगता है कि हमने क्या भोया है, हमने क्या लॉस्त था हमारा, तो मैं ज्यादा कुछ न कहते हैं, मैं सिर्फ यह कुमूँगा, यह पुरसा नई यह उन चौबीस आदमियों को पुरसा नहीं है, जो गुदर चुपे हैं, जो आज हमारे पीछ नहीं है, यह एक तैजीद को पुरसा है, उस तैजीद को पुरसा है, जिसे अभी कुछ दिन पहले, जो जिन्दा थी, जिन्दगी से भातूर थी, उप्सुर्त पर हमारे आपके दर्मियां थी उस्ते जीजित को करांपों कर्मारा गया है अजित जीजित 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 जीजित